So guys welcome back to our YouTube channel. बहुत सारे बच्चे अपने मार्क्स से खुश नहीं हैं, तो देखो भाई आप लोगों के लिए एक ज़बरदस्त वाला नोटिस काउंसिल ने दिया है, क्योंकि आप लोगों में ऑलमोस्ट बच्चे अपने मार्क्स से खुश नहीं हैं। आपके पास अब आप अगर अपने मार्क्स से खुश नहीं हो तो आपका अगला स्टेप क्या हो सकता है, क्या-क्या करके आप चाहो तो अपने मार्क्स को रेक्टिफाई करवा सकते हो। दोस्तों इस वीडियो में वही बात हम लोग करेंगे। वैसे तो ये नोटिस बंगाली लैंग्वेज में है, बट हाँ आपका भाई इतना आपको समझा देगा कि आप समझ जाओगे। बट हाँ अगर पढ़ने में कुछ गलती हो जाए बंगाली में भाई तो माफ़ कर देना, बट सारा कंटेंट मैं सही सही आपको बता दूंगा। सुनो सुनो, आज हम लोग की जो प्रेसिडेंट मैडम है उन्होंने साफ साफ कहा कि कुछ स्कूल ने अपना रिजल्ट सही से जमा दिया नहीं, कुछ स्कूल ने बहुत लेट से जमा दिया और इतना ज़्यादा मार्क्स दिया अपने बच्चों को कि उसको रेक्टिफाई करके रिजल्ट बनाना पड़ा। तो अगर आप लोग अपने मार्क्स से खुश नहीं हो, क्योंकि आप लोग में बहुत बच्चे ऐसे होंगे जो देखे होंगे मेरा 11 में तो अच्छा मार्क्स आया था लेकिन 12 में तो हमको उतना अच्छा मार्क्स मिला नहीं, तो दोस्तों जल्दी से जाइए अपने स्कूल से कॉन्टैक्ट करिए, अपने स्कूल से कॉन्टैक्ट करिए। और रिव्यू का जो ऑप्शन है वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं कि इसमें क्या-क्या करना है। देखिए स्टार्टिंग में ज्ञान दिया हुआ है, उसमें लिखा हुआ है कि 2020 का 11 का लिखित थ्योरी पेपर का, लिखित थ्योरी पेपर का जो रिटन पेपर था, रिव्यूअर क्षेत्र विद्यालय प्रधान प्रधान के निम्नलिखित तथ्य दी विस्तृत कारण सह संसদের সংশ্লিষ্ট আঞ্চলিক कार्यालय 26 जुलाई 2021 তারিখে বেলা তিনটের মধ্যে মধ্যে আবেদন করতে হবে। मतलब 26 जुलाई 2021 तक, 26 जुलाई 2021 मतलब टाइम ज़्यादा नहीं है। हर एक स्कूल के जो प्रधानाध्यापक मतलब कि जो प्रिंसिपल मैम या प्रिंसिपल सर है, उनको 26 जुलाई 2021 का 3 बजे तक उनके पास टाइम है। उनको क्या क्या चीज जमा देना होगा रिव्यू के लिए? विद्यालয়ের কতিক দু হাজার সালের পাঠানো একাদশ শ্রেণীর পরীক্ষার मार्क्स ফলের स्कैन कॉपी, जो उन लोगों ने मार्क्स भेजा है 2020 का 11 का, उसका मार्क्स का स्कैन कॉपी, 2020 का जो सांसद में जमा दिया, जो काउंसिल में जमा दिया, हार्ड कॉपी जो जमा दिया है वो वाला चाहिए, हार्ड कॉपी भी चाहिए। एंड যে ছাত্রছাত্রী বা যে ছাত্রছাত্রীদের रिजल्ट रिव्यू করার জন্য আবেদন করা হবে, जो स्टूडेंट रिव्यू के लिए एप्लीकेशन देंगे उन बच्चों का ओरिजिनल मार्कशीट चाहिए, सॉरी ओरिजिनल उत्तर पत्र, उत्तर पत्र मतलब 11 क्लास का आंसर शीट। तो क्या क्या लग गया, जो स्कूल ने स्कैन कॉपी आपका रिजल्ट का दिया है वो, जो स्कूल ने हार्ड कॉपी जमा किया उसका कॉपी, एंड जो बच्चों का आप रिव्यू चाहते हो उन बच्चों का, मतलब अगर सपोज आपका पेपर रिव्यू में आप दे रहे हो तो आपका 11 का जो ओरिजिनल मार्कशीट है वो चाहिए। और 2021 साলের उच्च माध्यमिक मार्कशीটের कॉपी, अभी जो मार्कशीट दिया गया है उसका जीरोक्स। শুধুমাত্র একাদশ শ্রেণীর থিওরি পেপারে লিখিত উত্তরপত্রের রিভিউর জন্য বিবেচিত হবে। सिर्फ और सिर्फ क्लास 11 के थ्योरी पेपर का रिटन पेपर के लिए रिव्यू होगा बस। तो दोस्तों आप अगर खुश नहीं हो अपने मार्क्स से तो आप जाइए और अपने स्कूल से कांटेक्ट करिए। आपका स्कूल काउंसिल में जो लोकल ऑफिस है वहां पे जाकर के कांटेक्ट करेंगे, लेकिन 26 जुलाई से पहले, 26 जुलाई का 3 बजे से पहले जो भी करना है भाई, 26 जुलाई के तीन बजे से, 3 बजे से पहले आप जाइए और जमा कर दीजिए। और दोस्तों आप, आप तो जमा नहीं कर पाएंगे, आप अपने जाके स्कूल में कांटेक्ट करिए, वो लोग रिव्यू में देंगे तो आपका मार्क्स शायद बढ़ जाए। अगर आप अपने मार्क्स से खुश नहीं हो, विदाउट टाइम वेस्ट किए हुए जल्दी से इसको शेयर करिए, क्योंकि आप लोग में बहुत सारे अच्छे ऐसे बच्चे होंगे जिनका 1%, 2%, 3% कम हो गया होगा, वो अपने ड्रीम को पूरा नहीं कर पाएंगे, किसी जॉब में नहीं जा पाएंगे। तो शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि हो सकता है आप रिव्यू में ना दो, बट आपका कोई फ्रेंड जो रिव्यू में देना चाहता है उसको नोटिस ना पता हो, इस कारण से वो दे ना सके। सो दोस्तों प्लीज़ शेयर करिए और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिए। अगला वीडियो में मैं बताऊंगा कि कौन कौन सा कॉलेज में एडमिशन स्टार्ट हो गया है और कौन सा कौन सा कॉलेज में एडमिशन होगा। Thank you.